चूहों से हम सभी परेशान रहते हैं, लेकिन मार्केट से जब हम दवा लाते हैं तो ये खाते तो हैं, खा के घर में ही मर जाते हैं, उससे और बदबू फैल जाती है और हमें साफ भी करना पड़ता है। मैं आपके लिए घरेलू तरीका लेके आई हूँ, फिटकरी से चूहे को मारें और cockroach को, तो बहुत ही आसानी से ये मर भी जाते हैं और घर से बाहर जाके मरते हैं। बहुत ही कमाल की टिप्स मैंने बताई है, वीडियो पूरा देखें बिना स्किप किए, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। घरेलू तरीका है, कोई पॉइजन नहीं है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फिटकरी आसानी से मार्केट में मिल जाती है, किसी भी दुकान में मांगेंगे तो ये आसानी से मिल जाती है, महंगी भी नहीं होती है, बहुत ही सस्ती मिलती है। इसी से आज चूहे को भगाएंगे बिना किसी खर्च, बिना किसी झंझट के। आप इस तरह से फिटकरी ले सकते हैं। मैंने थोड़ा सा टुकड़ा लिया है, ज़्यादा का काम नहीं है। मैं आपको इसका तरीका बताती हूँ कैसे इस्तेमाल करना है, इसे कैसे यूज़ करना है। देखिए मैंने एक थोड़ा सा टुकड़ा ले लिया है। ये है कपूर, जो पूजा में यूज़ करते हैं वही कपूर है, उसे भी एक टिक्की ले लेते हैं। देखिए इस तरह से आप ज़्यादा या कम अपने हिसाब से बना सकते हैं। कपूर हो गया और फिटकरी हो गई। यह बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है और बहुत ही सस्ता होता है। अब देखिए इसे क्या करना है, कोई भी पन्नी ले लीजिए या कागज़ ले लीजिए, उसमें इस तरह से रख लीजिए और इसे खाने पीने की चीज़ में मत यूज़ कीजिएगा, जो ख़राब चीज़ है उसी से आप इसे यूज़ करें। इस तरह से देखिए पन्नी लगा के मैं कूट रही हूँ। इसका पाउडर बना लेना है। इससे cockroach, मक्खी, मच्छर, चूहा सभी भाग जाता है। मैं आगे वीडियो में आपको बताने वाली हूँ इसका क्या-क्या आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही कमाल के टिप्स है, वीडियो पूरा देखें बिना स्किप किए, तभी आपको समझ में आएगा। आप देख सकते हैं यह पाउडर बन चुका है, एकदम पिस चुका है। हम मार्केट से महंगा महंगा दवा लाते हैं, स्प्रे लाते हैं cockroach और चूहों को मारने के लिए, वह हमें ही नुकसान कर देता है, क्योंकि सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, स्किन प्रॉब्लम हो जाती है, बच्चों को दिक्कत हो जाती है, कभी-कभी बच्चे भी मुंह में डाल लेते हैं। इस सबसे झंझट से बचने के लिए आप घरेलू तरीके का इस्तेमाल करें। आप देख सकते हैं यह पाउडर बन चुका है। अब इसे इस्तेमाल कैसे करना है, मैं इसका दो तरीका बताऊँगी। पहले इसे साइड में कर देते हैं। अब लेना है थोड़ा सा चीनी, क्योंकि चीनी चूहों को बहुत ही पसंद आती है और cockroach को भी बहुत ही पसंद आती है। मैंने लिए पिसी चीनी, आप खड़ी चीनी भी ले सकते हैं। इसे साइड में कर देते हैं। अब लेना है थोड़ा सा आटा। आप कोई भी आटा ले सकते हैं, बेसन ले सकते हैं, गेहूं का आटा ले सकते हैं, कुछ भी लेके इस तरह से आप गूँथ लें। यह सना हुआ आटा है, पहले से मेरे पास था तो मैंने इस तरह से यूज़ कर लिया है। इस तरह से इसे मुलायम कर लेना है इस आटे को। अब इस आटे की छोटी-छोटी गोली बना लेते हैं। इस तरह से आटा एकदम मुलायम होना चाहिए। अगर आपके पास सना हुआ आटा है तो आप यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आटे को इसी तरह सान लेना है, जैसे रोटी का आटा हम लगाते हैं वही आटा है। अब इसे छोटी-छोटी गोली बना के इसे यूज़ करेंगे।
आप मेरा वीडियो किस देश, किस प्रदेश और किस सिटी से देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताएँ ताकि मुझे पता चल सके मेरा वीडियो कहां-कहां देखा जा रहा है। आपने मेरे cockroach का वीडियो बहुत ही पसंद किया, उसके लिए thanks. मैं आपके लिए चूहे के लिए भी वीडियो लेके आई हूँ, मुझे यकीन है आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। देखिए इस तरह से चिपटा कर देना है, इस तरह से देखिए गोल गोल बना लेना है। जैसे हम आलू का पराठा या पनीर का पराठा या गोभी का पराठा बनाते हैं तो भरते हैं और इस तरह से मोड़ देते हैं, इसके अंदर डाल देना है। देखिए इस तरह से गोली बन जाएगी। फिर इस तरह से करना है, सारे आटे की गोली इसी तरह बनाना है। देखिए इसमें चीनी और फिटकरी वाला पाउडर इसमें डाल देना है। जितना है उतना ही डालिए, ज़्यादा मत डालिए। आप थोड़ा भी डालेंगे तो यह बहुत अच्छा काम करता है, क्योंकि जब इसे चूहा खाते हैं उनकी सांस फूलने लगती है, वह तुरंत घर छोड़ के भाग जाते हैं। उन्हें फिटकरी की महक बर्दाश्त नहीं होती है। मीठा और आटा देख के वह इसे ज़रूर खाएंगे और खाएंगे और तुरंत भागेंगे और बाहर जाके मर जाएंगे। आपके घर में बिल्कुल नहीं मरेंगे और ना ही गंदगी फैलाएंगे, सारे चूहे एकदम चले जाएंगे। चूहे घर में रहते हैं तो कपड़े काट देते हैं, सामान काट देते हैं, जूता चप्पल तक काट देते हैं, कभी-कभी तो ज़रूरी कागज़ भी काट देते हैं और कापी किताब बच्चों की काट देते हैं। इसलिए हम सभी परेशान हो जाते हैं। चूहों से छुटकारा दिलाएगा या गोली और छिपकली से भी यह निजात दिला सकता है। अब चलिए मैं आपको दूसरा तरीका भी बता देती हूँ। आपको क्या करना है, एक गिलास पानी लेना है और उसमें एक चम्मच इस पाउडर को मिला देना है जो हमने बनाया था चीनी और फिटकरी का। इसे साइड में कर देते हैं और इसे छोड़ देते हैं। चलिए अब आटे की गोली कहाँ कहाँ रखनी है, पहले किचन को आपको साफ़ कर लेना है। यह सब काम आप रात में ही करें, बच्चों के सामने ना करें, क्योंकि बच्चे देख के सीखेंगे और इस गोली को मुंह में डाल लेंगे। तो आप रात में सोते समय ही करिएगा, क्योंकि चूहे cockroach सब रात में ही आते हैं। और देखिए इस तरह से गोली को रख देना है। उन्हें जब खाने पीने की चीज़ें नहीं मिलेंगी तो वो आके इसी को खाएंगे, क्योंकि आटा ज़रूर खाते हैं, इसमें चीनी मिला है तो वह ज़रूर खाएंगे। चूहा हो या cockroach हो, बहुत ही आसानी से इसे खा लेंगे और खा के तुरंत बाहर जाके मर जाएंगे। आपके घर में एकदम ख़त्म हो जाएंगे चूहा और cockroach. दो से तीन बार आप इसे यूज़ करें, एक भी आपके घर में ना cockroach दिखेगा ना चूहा दिखेगा। देखिए मैंने गैस साफ़ कर ली है। साफ़ करने के बाद देखिए इस तरह से गोलियां रख दी है आटे की। जहाँ जहाँ आपको लगता है कि चूहे घर में आते हैं वहाँ वहाँ आप गोली रख सकते हैं आटे की, क्योंकि आटे की गोली उन्हें बहुत पसंद होती है और इसमें चीनी भी पड़ा है तो वह ज़रूर खाएंगे, बिना खाए जाएंगे नहीं। इसलिए आप किचन को एकदम साफ़ रखें रात में और सारी खाने पीने की चीज़ें हटा दें और तब इस गोली को रखेंगे तो वह ज़रूर खाएंगे, क्योंकि उनको भूख लगेगी तो खाएंगे ही खाएंगे। और धीरे-धीरे आपके सारे घर के चूहे ख़त्म हो जाएंगे। और छिपकली हो तो इस तरह से आप दीवार में लगा दें, जहाँ ज़्यादा छिपकली आती है इस तरह से चिपका देंगे।
आपके किचन में या घर में एक भी छिपकली नहीं आएगी। इस तरह से चूहे नहीं आएंगे और दीवार में लगा देंगे तो छिपकली भी नहीं आएगी। आपको बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। घरेलू तरीके का इस्तेमाल करें और जब आप इसे यूज़ कर लें, अगर छिपकली ना खाए तो इसे हटा दें। बच्चों के उठने के पहले ये सब गोलियां हटा दें। अगर खा लेते हैं तो ठीक, नहीं खाते हैं तो सुबह ज़रूर हटा दें। इस तरह से रात में किचन सिंक भी साफ़ करके उसमें भी गोली डाल दें। जहाँ जहाँ से चूहे cockroach आते हैं वहाँ वहाँ आप डाल सकते हैं। सारे घर के cockroach चूहे बिल्कुल ख़त्म होने वाले हैं। देखिए इस तरह से मैंने नाली में भी डाला है। इस तरह से जहाँ जहाँ आपको लगे यहाँ से चूहे आते हैं वहाँ वहाँ आप डाल दीजिए। चूहों के साथ साथ अगर आपके घर में छछूंदर वगैरह हों, चूहे की कोई भी प्रजाति के कीड़े हों तो वह भी भाग जाएंगे, लौट के आपके घर में बिल्कुल नहीं आएंगे, एकदम भूल ही जाएंगे। देखिए मैंने गेट पे भी डाल दिया है जहाँ से आदमी आता जाता है, चूहे भी आएंगे इसी दरवाजे से तो वह बिल्कुल भाग जाएंगे। अगर एक बार यह गोली खा लेंगे तो वह बाहर जाके मर जाएंगे और जो आएंगे सूंघ के ही भाग जाएंगे, क्योंकि इसमें फिटकरी पड़ी हुई है। वह नहीं खाएंगे तो भी मर जाएंगे और खाएंगे तो भी मर जाएंगे, क्योंकि जब सूंघेंगे तो वह बाहर जाएंगे, दोबारा आपके घर में नहीं आएंगे। अगर खा लेते हैं तो, तो वो मर ही जाएंगे, घर में नहीं घर के बाहर ही मरेंगे। आप देख सकते हैं मैंने डस्टबिन के पास डाला, सिलेंडर के पीछे डाला, जहाँ जहाँ कोने अतरे हों, गंदगी हो, वहाँ वहाँ ज़रूर आते हैं। इसलिए आप इस तरह से साफ़ सुथरा करके और गोलियाँ ज़रूर डालें ताकि जब वो खाएं और खा के तुरंत घर से बाहर जाएं, दोबारा आपके घर में बिल्कुल ना आएं। एक से दो बार आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके घर में बिल्कुल चूहा नहीं आने वाला। इस तरह से सोफ़ा का कवर तक उस काट दे, यहाँ तक कि सोफे का कवर तक काट देते हैं चूहे। घर में ज़्यादा चूहे हो जाते हैं तो आतंक मचा देते हैं। आप इस तरह से गोली सोफ़ा के नीचे डाल दें, बेड के नीचे डाल दें, जहाँ जहाँ आपको लगे कि चूहे यहाँ यहाँ आते हैं वहाँ वहाँ डाल दें, क्योंकि चूहे बच्चे भी दे देते हैं कोने कोने में, तो चूहे और हो जाते हैं। अगर आप इस रेमेडी का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपके घर में ढेर सारे चूहे हो जाएंगे और परेशान करेंगे। आप इस घरेलू तरीके का इस्तेमाल करेंगे तो सारे चूहे घर के बाहर जाके मरेंगे, आपको निजात मिल जाएगी चूहों से। बहुत ही आसान तरीका है, कोई खर्च नहीं है। मैंने आपको cockroach और चूहे की टिप्स बताई, इसी तरह सारे cockroach चूहे मर जाएंगे। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। देखिए मैंने स्प्रे बोतल में ये भर लिया है, जो फिटकरी वाला पानी है इसमें मैंने भर लिया स्प्रे बोतल में। जहाँ जहाँ आपको लगे कि cockroach आते हैं वहाँ वहाँ आप स्प्रे कर सकते हैं, या आपके घर में चूहे का बिल हो जहाँ से चूहे आते हैं उसमें भी आप स्प्रे कर सकते हैं, तो चूहे बिल्कुल नहीं आएंगे, सारे भाग जाएंगे और cockroach भी बिल्कुल नहीं आएगा। मैंने किचन साफ कर लिया है। अब देखिए इस तरह से चारों तरफ स्प्रे कर देना है। जहाँ जहाँ आपको लगता है कि मेरे घर में cockroach आते हैं वहाँ वहाँ आप, आप स्प्रे कर दीजिए। इसमें कोई पॉइजन नहीं है या नुकसान नहीं करने वाला।
जहाँ जहाँ आपको लगे कि cockroach छिपकली आती हैं वहाँ वहाँ इसका स्प्रे कर दें, क्योंकि छिपकली को भी इसकी महक बर्दाश्त नहीं होती। आपके घर में कोई भी कीड़े फतंगी नहीं आएंगी, ना मच्छर, ना मक्खी, ना cockroach, ना चूहा। ये स्प्रे बहुत ही तगड़ा स्प्रे है, एक बार आप बना लेंगे तो आप इसे बार-बार यूज़ कर सकते हैं। एक बोतल में आप बना के रख लें। और इस तरह से देखिए किचन सिंक में जब जूठा जाता है तो इसमें से भी cockroach आते हैं, जूठा रह जाता है तो cockroach आते हैं, गंदगी फैलाते हैं, गंदगी से आते हैं, गंदगी फैलाते हैं और लोग घर के बीमार होने लगते हैं। क्यों ना हम स्प्रे कर दें बिना पैसे के, आप बहुत ही आसानी से घर में ही बना सकते हैं। आपके समय और पैसे दोनों बचने वाले हैं, क्योंकि सब सामान घर में ही मिल जाता है। चीनी घर में ही मिल जाएगी, फिटकरी घर में ही मिल जाएगी, नहीं है तो कोई महंगी नहीं है फिटकरी, बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है। आप इस तरह से इसमें स्प्रे कर दें, देखिए चारों तरफ, तो सारे घर के गंदगी जो कीड़े मकोड़े हैं सब भाग जाएंगे। देखिए मैं डस्टबिन के सामने भी कर रही हूँ कि यहाँ भी रहे, ना छिपकली आए, ना मक्खी आएगा, ना मच्छर आएगा, कोई बीमारी आपके पास नहीं आने वाली। सारे कीड़े मकोड़े एकदम ख़त्म हो जाएंगे। सिलेंडर के पीछे इसके स्प्रे से मच्छर भी भाग जाते हैं। छोटी सी टिप्स है, बहुत ही कमाल की है, बहुत ही पावरफुल यह बनता है। एक बार आप बना के इस्तेमाल कर लें, आपको खुद ही विश्वास हो जाएगा। मेरे घर में तो कोई चूहा कोई cockroach बिल्कुल नहीं है, लेकिन मैंने आपके लिए वीडियो बना रखा है। इस तरह से वॉश बेसिन में भी आप स्प्रे कर दें कि ताकि यहाँ से भी cockroach आते होंगे तो बिल्कुल नहीं आएंगे, क्योंकि मेरे घर में भी पहले चूहे cockroach आते थे। तो जब मैंने इस सब घरेलू तरीकों को इस्तेमाल किया तो बहुत ही आसानी से सारे cockroach, चूहे, मक्खी, मच्छर सब भाग गए हैं। मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी इसे शेयर किया जाए, क्योंकि आपको मेरा वीडियो बहुत पसंद आता है cockroach चूहों का, इसलिए मैंने आपके लिए फिर से cockroach पे वीडियो बनाया। इस तरह से आप सोफ़ा के नीचे भी स्प्रे कर सकते हैं, क्योंकि मच्छर हर जगह होते हैं, मक्खी हर जगह होती है। इस तरह से स्प्रे करेंगे तो मच्छर, मक्खी, cockroach कुछ भी आपके घर में नहीं आने वाला। वीडियो जरा सा भी अच्छा लगे तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को हेल्प मिल सके। इसी तरह सभी के घर के cockroach मर जाएंगे, चूहे भाग जाएंगे और cockroach भी भाग जाएगा। अगर मेरे चैनल पर नए आए तो मेरे चैनल को Subscribe करें, Like करें और कमेंट में ज़रूर बताएं आपको अब किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो मैं आपके लिए लाने की कोशिश करूंगी। वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को हेल्प मिल सके। इन दोनों टिप्स में से आपको कौन सी टिप्स पसंद आई कमेंट में ज़रूर बताएं। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, मेरा चैनल देखते रहें। बाय।